गुद मॉर्निंग स्टुडेंस इस वीडियो इस फॉर सब्जेक्ट मैक्स एंद इन इस वीडियो वी विल कंटिन्यू चाप्टर नमबर फॉर सब्ट्रेक्शन विदाउट बॉरोविंग प्रिविएस वीडियो में वीडियो में हम लोगोंने पेशन नमबर तू देखा था अरेंज वर्टिकली एंद सब्ट्रेक्ट मींस जो हॉरिजोंटली वैलिव गिवन थी उसे वर्टिकली अरेंज करके उसे हमने माइनस किया था आज हम पढ़ने वाले हैं अरेंज होरिजों आप अपकी notebook निकालो max की और वहाँ पर heading दो लिकों वहाँ पर max So question write करो Arrange horizontally and subtract ठीक है अब हम solve करते है horizontally max write down करते है then उसको solve करते है Write down first one सबसे पहले लिको 417 उसमें से आपको minus करना है 305 तो सबसे पहले आपको क्या करना है unit place 10 place and 100 place कौनसी है वो mention करना है ठीक है तो इससे आपका आप जो भी calculations करोंगे वो easy रहेंगा आपको ठीक है कि unit place वाली value से हम unit place वाली value को minus करते है 10 place वाली value से हम 10 place वाली value को minus करते है and 100 place वाली value से हम 100 place वाली value को minus करते है तो ये horizontally आपको subtract करना है तो देखो 7 में से आपको 5 को minus करना है ठीक है तो 7 में से अगर हम 5 माइनस करेंगे तो यहाँ पर कित्ता आजाएंगा 2 तो पीछे unit place पर कियाएंगा 2 Then 10th place वाली value को माइनस करो 1 में से अगर हम 0 माइनस करते हैं तो कित्ता आएंगा 1 ही आएंगा Then उसके बाद देखो 4 4 में से अगर हम 3 माइनस करते हैं तो यहाँ पे किता आ जाएंगा 1 ठीक है देखो unit place वाली value से अगर हम unit place वाली value को minus करते हैं तो answer भी हमें unit place वाली value पर ही लिखना है ठीक है 10 place वाली value से अगर हम 10 place वाली value minus करते हैं तो answer भी 10 place पर ही लिखना है and 100 place वाली value से अगर हम 100 place वाली value माइनस करते हैं तो answer भी हमें 100 place पर ही लिखना है तो इसका answer आजाएंगा 1, 1, 2 अब हम दूसरा example लेते हैं रैट डाउं करो 5, 0, 4 इसमें से आपको माइनस करना है 2, 0, 1 अब उपर pencil से लिखो ये क्या है? unit place value ये क्या है 10 place value ये है 100 place value similarly ये क्या है unit place value ये क्या है 10 place value ये है 100 place value ठीक है? तो देखो अब हम solve करते हैं 4 में से आपको 1 माइनस करना है तो किता हैंगा 3 10 place वाली value पर जाओ 0 में से आपको 0 माइनस करना है तो किता हैंगा 0 अब 5 में से आपको 2 को माइनस करना है तो यह पर कितना जाएंगा 3 तो इसका अंसर क्या जाएंगा 303 इस तरह से आपको इसे solve करना है देन उसके बाद 3rd वाला max देखो क्या है 7, 7, 9 उसमें से आपको माइनस करना है 2, 5, 0 अब इसके ओपर लिखो यह है unit plus value यह है 10 plus value and यह है 100 plus value unit plus value, 10 plus value and 100 plus value, ठीक है अब देखो, अब 9 में से आप 0 माइनस करो, कितना हैंगा यहाँ पर 9 7 में से 5 माइनस करो, कितना हैंगा यहाँ पर 2 similarly, 7 में से आप 2 को माइनस करो, तो यहाँ पर कितना जाएंगा 5 मतलब इसका अंसर क्या हैंगा 5, 2, 9 यहाँ पर देखो 4, 2, 0 इसमें से आपको माइनस क्या करना है 2, 2, 0 क्या करना है सबसे पहले उपर लिख लो unit place, 10 place, 100 place unit place, 10 place, 100 place ठीक है अब देखो 0 में से 0 माइनस करेंगे तो किता हैंगा 0, 10 place की value पर जाओ 2 में से अगर हम 2 माइनस करेंगे तो किता हैंगा 0, ठीक है, अगर हम 4 में से 2 माइनस करेंगे तो यहाँ पर किता हैंगा 2, तो इसका answer क्या है 200, तो इस तरह से आपको horizontally numbers को write down करके minus करना है, कुछ questions होमक के लिए है आपके, सो देखो यहाँ पर मैं आपको होमक देती हूँ, इसे आप solve करो खुद से ही, सो सबसे पहला होमक का question write down करो, 743-231 उसके बाद, second इस पर, 974-752 थर्ड नंबर पर आपको solve करना है, 669-524 फूर्थ होमर का question, 325-243 फिर्थ नंबर का देखो, 999-532 तो यह आपके होमक के questions है, इसे आपको खुद ही solve करना है, बाकी का हम नेक्स टुडियो में continue करेंगे